कल की अपनी वीडियो में लास्ट टॉपिक मैंने आपको पूर्ण आंतरिक परावर्तन कराया था तो उसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक एग्जांपल है प्रकाशिक तंतु, जो कई बार एग्ज़ाम में पूछा जाता है। और आजकल आप लोग इसके बारे में सुन भी रहे होगे, optical fibre. जैसे इससे नेट की स्पीड जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये प्रकाशिक तंतु क्या होता है और पूर्ण आंतरिक परावर्तन का किस तरीके से इसमें यूज़ होता है, आज मैं ये आपको समझाऊंगी। तो प्रकाशिक तंतु, इसकी सहायता से प्रकाश सिग्नल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक बिना ऊर्जा की क्षति के भेजा जाता है। प्रकाशिक तंतु, optical fibre. तो इसमें क्या होता है कि optical fibre प्रकाशिक यानी ऑप्टिकल प्रकाश का और फाइबर तंतु यानी कि धागा। प्रकाश का एक बहुत बारीक, बहुत लंबा धागा होता है, बारीक जैसे हमारे बाल होते हैं इतना बारीक धागा। इसकी सहायता से हम किसी भी प्रकाश के सिग्नल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजते हैं। इसमें बीच में जो धागा होता है उसको क्रॉड कहा जाता है और इसका अपवर्तनांक नियर अबाउट 1.7 होता है। और इसके ऊपर लेपन, जिसको हम क्लैडिंग बोलते हैं, इसकी सुरक्षा के लिए होती है। एक और डायग्राम से मैं यहाँ समझाती हूँ। जो optical fibre, जो बारीक धागा होता है उसको बोला जाता है कोर। कोर के ऊपर जो लेपन होता है, अंदर जो वस्तु होती है उसका अपवर्तनांक 1.7 के नियर अबाउट होता है और बाहर जो वस्तु होती है उसका अपवर्तनांक नियर अबाउट 1.5 होता है। तो अंदर वाला जो माध्यम है वो <clears throat> सघन है और उसके बाहर वाला माध्यम जो है विरल। तो सघन का अपवर्तनांक विरल के अपवर्तनांक से अधिक होता है। और इसके बाहर एक और मैंने कवरिंग दिखाई है, ये जैकेट है, क्योंकि जिस प्रकार से जैसे पृथ्वी के नीचे अगर इन फाइबर्स के थ्रू सिग्नल्स को भेजा जाता है तो इन जैकेट की कवरिंग से इन धागों को, फाइबर्स को कोई नुकसान नहीं पहुंचता। तो इसमें होता क्या है कि आपको पता है कि जब विरल से सघन माध्यम में प्रकाश की किरण जाती है तो वो क्या होती है, अभिलंब की ओर झुक जाती है। तो बाहर वायु है, अंदर कांच है, तो जब वायु से अंदर वाले माध्यम में प्रकाश की किरण जाएगी तो ये अभिलंब की ओर झुक गई। और यहाँ पर जो आपतन कोण होना चाहिए उसका मान क्रांतिक कोण के मान से कम होना चाहिए। इस मटेरियल के लिए क्रांतिक कोण का मान नियर अबाउट 41 डिग्री होता है, तो उससे कम होना चाहिए मान। अंदर जब जाएगी प्रकाश की किरण, यहाँ आकर टकराई, तो अब अंदर सघन माध्यम ही है, ये बाहर नहीं जाती क्योंकि यहाँ पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाता है। यहाँ पर जो मान है आपतन कोण का मान, वो क्रांतिक कोण से अधिक हो जाता है, इसलिए पूर्ण आंतरिक परावर्तन होके प्रकाश की किरण पूर्णतः इसी माध्यम में वापस आ जाती है। फिर यहाँ पर भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, फिर ये इसी माध्यम में आगे बढ़ती है। तो इस तरीके से प्रकाश की किरणों का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होकर यहाँ पर, जहाँ पर ये कांच और वायु का अंतर्पृष्ठ है, जहाँ पर ये दोनों पृष्ठ एक दूसरे से मिल रहे हैं, यहाँ पर फिर से जो मान है, आपतन कोण का मान, ये क्रांतिक कोण के मान से कम हो जाता है और हमें बाहर सिग्नल प्राप्त हो जाते हैं। जैसे सिग्नल हमने भेजे थे वैसे ही सिग्नल हमें बाहर प्राप्त हो जाते हैं बिनी, बिना किसी ऊर्जा की क्षति के। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। आजकल इसका बहुत ज़्यादा उपयोग हो रहा है, जैसे कि मैंने आपको इंटरनेट की स्पीड के लिए बताया कि अगर optical fibre use किया जाता है तो इंटरनेट की स्पीड बहुत बढ़ जाती है। इसी तरीके से चिकित्सीय और प्रकाशीय परीक्षण में भी, जैसे आपने एंडोस्कोपी सुना होगा, जो पेट के अंदर की जांच की जाती है, उसमें भी ये optical fibre का यूज़ किया जाता है। इसके लिए क्या किया जाता है कि विद्युत सिग्नल्स को ट्रांसड्यूसर्स ट्रांसड्यूसर्स क्या करते हैं, विद्युत सिग्नल को प्रकाश सिग्नल में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ट्रांसड्यूसर्स की सहायता से विद्युत सिग्नल को प्रकाश सिग्नल की में कन्वर्ट कर दिया जाता है और वो सिग्नल हमारे शरीर में पहुंचा दिए जाते हैं और अंदर शरीर की जांच के बाद वो optical fibre की सहायता से बाहर आ जाते हैं। तो ट्रांसड्यूसर्स मतलब विद्युत सिग्नल को जो प्रकाश सिग्नल में कन्वर्ट कर दे।